Hi everyone, welcome back to your channel useful tips and tricks for home, जहां पर मैं आपके लिए लेके आती हूँ होम एंड किचन रिलेटेड बहुत ही कमाल के और उतने ही useful tips एंड hacks जो हमारे डेली के कुछ मुश्किल लगने वाले कामों को आसान कर देते हैं। तो आज के इस वीडियो में भी ऐसे ही बेहतरीन टिप्स लेकर मैं हाजिर हूँ। और आज की हमारी पहली टिप है इस कैंडल को लेकर। जब भी किसी सरफेस पर हम इस तरीके की कैंडल लगाते हैं तो जैसे जैसे ये कैंडल चलती रहती है वैसा वैसा इसमें से जो वैक्स है ये ड्रेन होता रहता है और जहाँ पर हमने इस कैंडल को लगाया होता है उस सरफेस पर पूरा इसका वैक्स गिर जाता है। बाद में इसे क्लीन करने का हमारा एक्स्ट्रा काम बढ़ जाता है। अब इसके लिए काफ़ी सारे महंगे और अट्रैक्टिव कैंडल स्टैंड भी मिलते हैं, लेकिन अगर आपके पास अभी कोई कैंडल स्टैंड नहीं है और आपको कोई कैंडल लगानी है तो इसके लिए घर में पड़ी कोई पानी की बॉटल आप ले लें और इसे सीज़र या फिर नाइफ की हेल्प से इसका लिड वाला जो पार्ट है इसे हमें कुछ इस तरीके से कट करके लेना है। इसके लिड के साथ ही इस पार्ट को हम यूज़ करेंगे तो कट किए हुए इसी पार्ट पर हम लगाएंगे हमारी कैंडल। जो कैंडल तो जलती रहेगी लेकिन जलते वक्त इसका जो भी वैक्स गिरेगा ये नीचे सरफेस पर बिल्कुल नहीं गिरेगा, जिससे सरफेस ख़राब भी नहीं होगा। बाद में क्लीन करने का हमारा एक्स्ट्रा काम भी बच जाएगा। तो अगर आपके पास कैंडल लगाने के लिए कोई अच्छा स्टैंड नहीं है तो एक जुगाड़ू हैक आप इस तरीके का कर सकते हो, जिससे कैंडल का वैक्स अब इसी बॉटल में गिर जाएगा। छोटे बच्चे अगर घर में हैं तो बच्चों को दूध में मिलाकर देने जाने वाली ये हॉर्लिक्स या फिर बॉर्नविटा जैसे पाउडर या फिर डेली यूज़ होने वाले हमारे कॉफ़ी पाउडर, ऐसे कई सारे पाउडर्स अगर प्रॉपर तरीके से स्टोर ना किया जाए तो ये कुछ इस तरीके से स्टोन बन जाते हैं जो खाते वक्त भी बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। कई बार तो स्टोन बनी हुई ये पाउडर हम यूज़ भी नहीं करते। तो अगर ऐसी पाउडर आपको प्रॉपर स्टोर करनी है तो जब भी मार्केट से आप ये पाउडर या फिर कॉफ़ी वगैरह लाएं तो इसे बाहर बिल्कुल ना रखें, इसके पैकेट या फिर बॉटल को आप रखें फ्रिज में। तो आप देखेंगे कई दिनों तक ये पाउडर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। कई बार ऐसा होता है कि मेडिसिन की ये जो टैबलेट होती है काफ़ी बड़ी होती है तो डॉक्टर हमें इसमें से आधी ही टैबलेट खाने को बोलते हैं, या फिर छोटे बच्चों को देनी होती है तो हमें इस बड़ी सी टैबलेट्स में से आधी कट करके बच्चों को देनी होती है। तो हम क्या करते हैं तो इस टैबलेट को निकालते हैं और हाथों की हेल्प से इसे हम तोड़ने की कोशिश करते हैं तो ये कभी भी प्रॉपर आधी टूटती नहीं है। कई बार इसका काफ़ी फाइन पाउडर बन जाता है, छोटे-छोटे टुकड़ों में ये कट हो जाती है, जो खाते वक्त भी काफ़ी कड़वी लगती है। तो अगर आपको भी ऐसी बड़ी सी टैबलेट प्रॉपर हाफ पार्ट में कट करनी हो तो इस टैबलेट के ऊपर आप रखें दोनों थम्स कुछ इस तरीके से जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है और दोनों थंब को कुछ इस तरीके से आप प्रेस कर लें। आपको वीडियो में देखकर पता ही चला होगा कि थंब कुछ इस तरीके से मेडिसिन पर रखने के बाद प्रॉपर साइज़ में ये टैबलेट्स कट हो जाती है। तो मेडिसिन की ये टैबलेट कट करने का ये तरीका आपको कैसा लगा कमेंट कर कर ज़रूर बताएँ। जब भी हम दूध को एक से दो बार गर्म करते हैं तो कई बार इस दूध की जो मलाई होती है ये इस दूध के बर्तन के बॉटम पर कुछ इस तरीके से चिपक जाती है। कई लोग इसे निकालते भी नहीं हैं, ऐसे ही इस बर्तन को धोने के लिए डाल देते हैं। लेकिन ये जो मलाई है इसे भी आप वेस्ट बिल्कुल ना करें। जब भी आपको आटा गूंदना हो, रोटियां वगैरह बनानी हो, तब इसी बर्तन में आप डालें थोड़ा सा गेहूं का आटा और इससे ये जो मलाई है इसे आप अच्छी तरीके से क्लीन कर लें। इससे ये जो मलाई है ये भी पूरी यूज़ हो जाएगी और इस मलाई में हमने जो आटा गूंदा है इससे बनी हुई रोटी या फिर पराठा बहुत ही सॉफ्ट बनेगा, जो बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। तो जब भी आपके किसी बर्तन में मलाई अगर आपको दिखे तो आप ऐसे ही इसे बिल्कुल ना धोएं। आटा आप इसमें गूंदे तो आपकी रोटियां बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट बनेगी। अगर आपके पास भी कई ऐसे जैकेट्स, जर्किंग या फिर कोई बैग है जिसके ऊपर जिप लगी हुई है और काफ़ी दिनों से इस्तेमाल ना करने की वजह से ये जिप प्रॉपर काम नहीं कर रही है, ये चल नहीं रही है और आप इसे प्रेशर के साथ चला रहे हो तो आप इसे ऐसा बिल्कुल ना करें, क्योंकि अगर ये जैम हुई चैन अगर आप रन करने लगोगे तो ये बीच में ही टूट जाती है। सबसे पहले हमें इसे सॉफ्ट करना ज़रूरी है, तभी आप इसे स्मूथली चला पाओगे। तो काफ़ी दिनों से इस्तेमाल ना करने से अगर आपके कोई भी बैग या फिर जर्किंग की चेन काम नहीं कर रही है तो सबसे पहले आप इसके ऊपर लगा लें कोई भी पेट्रोलियम जेली यानी कि वैसलीन। इस पूरे जिप पर अंदर और बाहर की तरफ से अच्छी तरीके से आप वैसलीन लगाएं और इसी के बाद इस जिप को आप चलाएंगे तो आप देखोगे काफ़ी दिनों के बाद भी वैसलीन लगाने से ये बहुत ही अच्छी तरीके से और स्मूथली काम करेगी। क्या आप भी शूज़ पहनते वक्त, शूज़ में पैर डालते वक्त इस शूज़ के बॉर्डर को खींचकर थोड़ा सा लूज़ करके फिर इसमें पैर डालते हो तो शूज़ पहनने का ये बहुत ही गलत तरीका है। क्या आपने कभी नोटिस किया है कि शूज़ के बैक साइड पर ये जो वाइट लाइन वाली स्ट्रिप दी गई है ये क्यों दी गई होती है? तो ये इसीलिए दी गई होती है कि आप इसे अच्छी तरीके से पुल करके ये जो शूज़ होता है थोड़ा फैल जाता है और उससे आप इसमें आसानी से पैर डाल सकते हो। तो ये जो स्ट्रिप होती है उसे आपको सिंपली पुल करना है और फिर इस शूज़ में आपको पैर डालना है। इससे पैर भी आसानी से जाता है और कहीं पर भी आपको शूज़ में हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं। तो शूज़ पर दी गई ये स्ट्रिप कैसे इस्तेमाल करनी है, क्या ये आपको पता था? हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएँ। चलिए हमारी अगली टिप है इस ऑरेंज को लेकर। जब भी हमें ऑरेंज खाना होता है तो सबसे पहले इसका छिलका निकाल कर हम ऑरेंज खाते हैं, लेकिन इस छिलके का हम क्या करते हैं, शायद आप में से कई लोग इसे फेंक देते होंगे। बेकार समझकर हम इसे फेंक तो देते हैं, लेकिन ये बहुत ही काम की चीज़ है। आपको तो पता ही होगा कि ऑरेंज की इस पील से कई सारे सेंटेड ऑयल वगैरह भी बनाए जाते हैं, इसमें अपनी एक बहुत ही अच्छी स्मेल होती है। तो इस ऑरेंज पील का भी हम घर में कई सारे चीज़ों को फ्रेगनेंस देने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे ही आपकी अगर कोई शूज़ में बहुत ही बैड स्मेल आ रही हो तो इसी छिलके का इस्तेमाल आप इस शूज़ में कर सकते हो। दो से तीन छिलके आप रखें इस शूज़ में, रात भर आप इसे ऐसे ही रख दें, सुबह स्कूल या फिर ऑफिस जाते हैं इससे पहले इस छिलके को आप निकाल दें। तो आप देखेंगे अगर आपके शूज़ में कोई बैड ऑर्डर आती होगी तो इस छिलके से वो भी दूर हो जाएगी। अगर आपको किसी एक शूज़ में नहीं रखनी हो तो अगर आपके घर में कोई चप्पल स्टैंड है जिसमें से काफ़ी बैड ऑर्डर आती हो तो उसे दूर करने के लिए भी इसी छिलके का इस्तेमाल आप कर सकते हो। किसी पाउच में या फिर किसी बोल में आप इन छिलके को रख दें और इस बोल को आप रख दें आपके चप्पल स्टैंड में, तो आप देखोगे ऑरेंज के छिलके से चप्पल स्टैंड में जो भी बैड स्मेल आती थी वो भी दूर करने में बहुत ही मदद होगी। हमारे किचन में कई ऐसी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें होती है जैसे कि सैंडविच मेकर या फिर mixer ग्राइंडर, जूसर। इन सभी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों की आजकल वायर काफ़ी लंबी होती है। एक बार इस्तेमाल करने के बाद इसका जो प्लग होता है हम इसे निकाल कर ऐसे ही किचन काउंटर या किसी भी ड्रॉअर में रख देते हैं। तो ये काफ़ी लंबी वायर अगर हम ऐसे ही रख दें तो ये इस जगह पर काफ़ी मैसी दिखती है। कई बार दूसरे चीज़ों के साथ ये उलझ जाती है जो दिखने में भी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। इस वायर को कई बार हम इसी मिक्सी के अराउंड रैप भी कर देते हैं, लेकिन फिर भी ये प्रॉपर जगह पर ठहरती नहीं है, बार-बार गिरती रहती है और उसके कारण भी ये अनऑर्गेनाइज लगती है। तो इस वायर को प्रॉपर ऑर्गेनाइज करने के लिए हम करेंगे एक बहुत ही बढ़िया जुगाड़ू हैक, और इसके लिए हमें चाहिए डबल साइडेड टेप, या फिर आप कोई स्टिकी टेप है वो ले सकते हो, हॉट ग्लू गन है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। डबल साइडेड टेप के साथ साथ हमें चाहिए दो कपड़ों के क्लिप। तो इस टेप में से दो छोटे टुकड़े हम कट कर लेंगे और इस क्लिप के ऊपर हम कुछ इस तरीके से लगा देंगे। अब ये दोनों ही क्लिप्स हमें कहाँ लगाना है, तो मिक्सी के किसी एक साइड पर आप इन दोनों ही कपड़ों के क्लिप को कुछ इस तरीके से चिपक कर रख दें।
तो बिल्कुल ऐसे ही एक के नीचे एक, एक ही लाइन में आपको इस कपड़ों के क्लिप को डबल साइडेड टेप की हेल्प से चिपका कर रखना है। तो अब इन्हीं कपड़ों के क्लिप के अंदर आपको इस मिक्सी की जो भी लंबी वायर है इसे इस तरीके से रैप करके रख देना है, जो बिल्कुल भी निकलती नहीं है, प्रॉपर ऑर्गेनाइज हमें मिलती है। ऐसे ही कोई ग्राइंडर है या फिर सैंडविच मेकर है, उसकी भी वायर अगर आपको प्रॉपर रैप करके और ऑर्गेनाइज करके रखनी है तो आप ऐसे ही कपड़ों के क्लिप का यूज़ करके ऐसे कई सारे इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों की वायर को रैप करके रख सकते हो, जो बहुत ही बढ़िया लगती है, ऑर्गेनाइज भी रहती है। तो कपड़ों के क्लिप का ऐसा इस्तेमाल आपको कैसा लगा कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। सो फ्रेंड्स, आई होप कि आज की इस वीडियो में दिखाए गए ये सारे छोटे मोटे टिप्स एंड हैक्स आपके लिए भी ज़रूर यूज़फुल रहे होंगे और मेरी ये मेहनत अगर आप तक पहुंची होगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब बटन के आगे एक नोटिफिकेशन बेल है, उसे भी प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए।